लेटेस्ट रोजगार समाचारों के लिए हमारे चैनल Digi india को जरूर सब्सक्राइब करें।
दोस्तों Digi india में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपके लिए एक और नई वैकेंसी लेके आया हूं और ये वैकेंसी है Airport authority of India की तरफ से। Airport authority of India ने एटीसी यानी कि Air traffic controller के लिए ये वैकेंसी जारी की है। साथ में और भी बहुत सारी पोस्ट है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सी पोस्ट के लिए कितनी कितनी वैकेंसीज जारी की गई है, क्या-क्या उसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास में होनी चाहिए, एज लिमिट क्या रखी गई है, सैलरी क्या मिलने वाली है, इसके अलावा सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रखा गया है, आवेदन कब से शुरू होंगे, Last Date क्या है, एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगने वाली है, आवेदन कैसे करना है और सबसे बड़ी बात कि आपको Official notification कहाँ से मिलेगा ये भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं Official notification की। तो Official notification के लिए सबसे पहले आपको Airport authority of India की Official Website पे जाना है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो साइट, और इस पे मैं आ चुका हूँ। अब इस पे जाने के बाद में आपको Official notification के लिए स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको एक टैब दिखाई देगा कैरियर्स का। यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैरियर्स का टैब है और इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा कैरियर्स का, ठीक है। और वहाँ पे आपको सारी वैकेंसीज दिख जाएगी जो कि अभी जारी की गई है Airport authority of India की तरफ से। तो यहाँ पे ये देख लीजिए रिक्रूटमेंट डैशबोर्ड है Airport authority of India का, जिसमें यहाँ पे अलग-अलग वैकेंसीज के पूरे यहाँ पे जानकारी आपको दी गई है। तो इसमें जिस वैकेंसी के बारे में बात कर रहा हूँ वो वैकेंसी है यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्सेज की। यहाँ पे देख लीजिए recruitment for various post in official language and air traffic control, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हो। और यहाँ से आपको Official notification डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे ये जो अपडेटेड ऑन 9 दिसंबर 2022 लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे और कोई भी ऑप्शन आपको दिखाई नहीं देगा, क्लिक here वगैरह कुछ भी, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो एक और नया पेज ओपन हो जाएगा। तो ये पेज ओपन हो चुका है और यहाँ से आपको नोटिफिकेशन के लिए लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है, और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे डाउनलोड पे आप क्लिक करोगे तो ये जो Official notification है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करूँगा, ये ऑप्शन आ गया डाउनलोड का। ये Official notification यहाँ पे ओपन हो चुका है जो कि Airport authority of India की तरफ से जारी किया गया है Air traffic control और ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए, ठीक है। ये दो टाइप की पोस्ट है इसमें, और इस वीडियो में आपको इनके बारे में पूरी जानकारी अभी देने वाला हूं, तो बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को कंप्लीट देखना जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। सबसे पहले बात करेंगे वैकेंसीज़ की। तो वैकेंसीज़ में यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज मैनेजर के लिए यहाँ पे दो वैकेंसीज़ है। Junior executive air traffic control के लिए तीन सौ छप्पन वैकेंसीज़ है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। और आगे है यहाँ पे जूनियर एग्जीक्यूटिव ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए चार है और सीनियर असिस्टेंट ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए दो है। इस प्रकार से टोटल वैकेंसीज़ की अगर बात की जाए तो यहाँ पे टोटल वैकेंसीज है 362।
जिसमें से तीन सौ छप्पन वैकेंसीज सिर्फ और सिर्फ एयर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की कि इन सभी पोस्ट के लिए क्या-क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए। तो सबसे पहले बात करेंगे मैनेजर ऑफिशियल लैंग्वेज की। तो यहाँ पे अगर हिंदी आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट था तो इंग्लिश डिग्री लेवल में होना चाहिए, और अगर डिग्री लेवल में हिंदी सब्जेक्ट था तो पोस्ट ग्रेजुएशन में इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए। ये सब्जेक्ट मेन भी हो सकता है, कंपलसरी भी हो सकता है और इलेक्टिव भी हो सकता है, तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। एक्सपीरियंस मांगा गया है यहाँ पे ट्रांसलेशन का, हिंदी टू इंग्लिश या फिर इंग्लिश टू हिंदी का, जो कि टेक्निकल या फिर साइंटिफिक लिटरेचर में होना चाहिए। और पाँच साल का एक्सपीरियंस भी माना मांगा गया है एज ए राजभाषा अधिकारी किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिस या फिर स्टेट गवर्नमेंट ऑफिस में। अब यहाँ पे बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट जूनियर एग्जीक्यूटिव की, junior executive air traffic control के लिए। तो यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो है bachelor degree of three years in science, यानी कि बीएससी अगर आपने किया है फिजिक्स और मैथमेटिक्स से तो आप इसमें एलिजिबल हो और कुछ भी यहाँ पे नहीं चाहिए, कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा गया है। और साथ ही अगर आपने बीटेक किया है, चाहे वो किसी भी ब्रांच से हो, तो भी आप इसमें एलिजिबल होंगे। बस किसी एक सेमेस्टर में फिजिक्स और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट होना चाहिए, जो कि होता ही होता है फर्स्ट ईयर में, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर में या सेकंड सेमेस्टर में फिजिक्स और मैथमेटिक्स जरूर होते हैं, तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। बीटेक अगर आपने किया है तो, और साथ ही अगर आपने बीएससी भी किया है मैथमेटिक्स और फिजिक्स से तो भी आप इसमें एलिजिबल हो। तो ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है बीएससी और बीटेक वालों के लिए। और साथ ही यहाँ पे दिया गया है कि इंग्लिश का नॉलेज होना चाहिए आपको टेन प्लस टू स्टैंडर्ड्स का, ये है। अब जूनियर एग्जीक्यूटिव ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है। इसमें भी यहाँ पे वही सेम जो मैंने आपको बताया था मैनेजर ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए, वही यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, बस एक्सपीरियंस दो साल का मांगा गया है। सीनियर असिस्टेंट ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए भी यहाँ पे सेम एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है और यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। अब आगे बढ़ते हैं इसी Official notification में और आगे बात करेंगे यहाँ पे एज लिमिट की। तो सबसे पहले सीनियर असिस्टेंट के लिए एज लिमिट रखी गई है तीस साल, जो कि 21 जनवरी 2023 से कैलकुलेट की जाएगी। जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए 27 साल है, वो भी 21 जनवरी 2023 से कैलकुलेट की जाएगी। और मैनेजर के लिए है 32 साल, ये मैक्सिमम एज है जो कि 21 जनवरी 2023 से सबके लिए कैलकुलेट की जाएगी। साथ ही जितने भी कैटेगरीज को एज पर गवर्नमेंट और एज रिलैक्सेशन दिया जाता है वो दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, जो कि अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो यहाँ पे जो ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगे वो होंगे 22 दिसंबर से और लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन आवेदन की 21 जनवरी 2023। और जो ऑनलाइन एग्जाम होगा उसकी डेट अभी अनाउंस नहीं हुई है, जैसे ही अनाउंस होगी आपको उसकी जानकारी हमारे इसी चैनल पे मिल जाएगी। तो जो आवेदन शुरू होंगे वो होंगे 22 दिसंबर से और लास्ट डेट रहेगी 21 जनवरी 2023, ये है। अब यहाँ पे बात करेंगे सैलरी की कि क्या सैलरी मिलने वाली है। तो मैनेजर ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए स्टार्टिंग बेसिक पे साठ हज़ार रहेगी। Junior executive air traffic control के लिए चालीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग बेसिक पे रहेगी और सीनियर असिस्टेंट ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए छत्तीस हज़ार स्टार्टिंग बेसिक पे रहने वाली है। तो ये है यहाँ पे बेसिक पे। इसके अलावा आपको बहुत सारे अलग भत्ते मिलेंगे और उसके अलावा अदर बेनिफिट्स भी मिलेंगे, तो वो भी यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। बेसिक पे के अलावा आपको डी एन एस अलाउंस पैंतीस परसेंट बेसिक पे पे आपको पर्क्स मिलेंगे।
एच आर ए मिलेगा और अदर बेनिफिट्स में आपको सी पी एफ की फैसिलिटी मिलेगी, ग्रेचुइटी मिलेगी, सोशल सिक्योरिटी स्कीम और मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी आपको और आपकी फैमिली को। तो ये है अदर बेनिफिट और भत्ते। अब बात करेंगे एनुअल पैकेज की, तो मैनेजर ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए 18 लाख का एनुअल पैकेज बनेगा, जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए 12 लाख का बनेगा और जो सीनियर असिस्टेंट है उनके लिए 11 लाख रुपए एनुअल पैकेज की बात की जाए तो वो मिलने वाला है। तो बहुत ही आकर्षक यहाँ पे पैकेज है। बीएससी और बीटेक वालों के लिए बहुत ही अच्छा मौका यहाँ पे है। कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं जो कि आप पढ़ लेना। नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करना है वो तो मैंने आपको बता ही दिया है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस का। तो जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें ऑनलाइन एग्जाम होगा और उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ये मैं आपको बता देता हूँ। Junior executive air traffic control के लिए ऑनलाइन एग्जाम होगा और उसमें ऑनलाइन एग्जाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। ऑनलाइन एग्जाम में आप सिलेक्ट होने के बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में वॉइस टेस्ट होगा और वॉइस टेस्ट के बाद में test for consumption of psychoactive substance and background verification होगा और उसके बाद में फाइनली आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो ये प्रोसेस रहने वाला है। मेन प्रोसेस में यहाँ पे आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन रहेगा जो कि आपको क्लियर करना होगा। तो ये है। आगे यहाँ पे मैनेजर ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए भी ऑनलाइन एग्जाम होगा, उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद में इंटरव्यू होगा। जबकि junior executive air traffic control में कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि इसमें इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ देख के, लेकिन ये Air traffic controller के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ मैनेजर ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए है। ये मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ। तो ये है। और आगे बढ़ते हैं इसी Official notification में, तो यहाँ पे हाउ टू अप्लाई दिया हुआ है। तो आवेदन करने के लिए मैं आपको पूरा प्रोसेस बता दूंगा, आवेदन करके बता दूंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आपको आवेदन करना है। जैसे ही आवेदन शुरू होंगे वैसे ही, क्योंकि यहाँ पे अभी समय है आवेदन शुरू होने में, 22 दिसंबर से आवेदन शुरू होंगे, तो 22 दिसंबर को ही आपको वीडियो मिल जाएगा। अब बात करेंगे एप्लीकेशन फ़ीस की, तो हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है आवेदन करने के लिए। और इसके अलावा S C S T P W D candidates और इसके अलावा फीमेल कैंडिडेट्स एप्लीकेशन फ़ीस से एग्जम्प्टेड रहेंगे, तो ये भी अच्छी बात है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं ऑनलाइन आवेदन करने के लिए, वो मैं आपको अलग से वीडियो में बता दूंगा कैसे आपको आवेदन करना है। तो ये है पूरा नोटिफिकेशन जो कि मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हो, और कहाँ से डाउनलोड करना है वो भी बता दिया है, कैसे अप्लाई करना है उसके लिए वीडियो का आप वेट कर लीजिए, जैसे आवेदन शुरू होंगे वैसे ही आपको बता दूंगा और वहाँ से आप देख के अपना आवेदन खुद ही भर सकते हो। तो ये है। और फ्रेंड्स ये थी पूरी वैकेंसी और ये था वीडियो इसके बारे में। और अगर आपको ये वैकेंसी अच्छी लगी हो और ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि आपको रोजगार समाचारों के बारे में इसी प्रकार जानकारी लगातार मिलती रहे। Thank you friends, thanks for watching this video.